अगर आपको बूंदी बनानी नहीं आती है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि अभी आप बना सकते हैं बिना बूंदी बनाए एक मोतीचूर के बहुत ही बढ़िया लड्डू, जो कि कोई भी अगर खा ले तो कोई ये नहीं कहेगा कि ये कैसे बने हैं। Hi friends, welcome back to Swara's all in one channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ motichur ke laddoo की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है चना दाल एक कटोरी। यहाँ पे एक कटोरी चना दाल है, तो इसे अच्छे से हम धो लेंगे। दाल को अच्छे से धोने के बाद इसे दो से तीन घंटे के लिए हम भिगोने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने अभी पानी डाल के इसे भिगोने के लिए छोड़ दिया है। तो अभी दो घंटे हो चुके हैं और दाल अच्छे से भीग चुकी है और इसका पूरा पानी मैंने निकाल दिया है। तो अभी इसे मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पेस्ट बना लेंगे हम। तब ये पीस के बिल्कुल रेडी हो चुकी है और इसमें मैंने पानी का कुछ भी यूज़ नहीं किया है। तो इसके हम पकोड़े तल लेंगे। तो तेल भी अभी गर्म हो चुका है। तो छोटे-छोटे इसके पकोड़े जो हैं हम इसके तल लेंगे। आप चाहे तो घी का यूज़ कर सकते हैं तलने के लिए। कोई भी मीठी चीज़ अगर आप घी में तलते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन यहाँ पे मैं तेल का यूज़ कर रही हूँ। और हमें दो मिनट से ज़्यादा नहीं तलना है, ज़्यादा डार्क कलर नहीं चाहिए हमें, सिर्फ हल्का गुलाबी सा कलर हो जाए। दो मिनट के लिए इसे पका देंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। तो अभी ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इसे हम निकाल लेंगे। तो पूरे पकोड़े अभी तल के रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा है और इसे हमने ज़्यादा डार्क कलर तक के नहीं पकाया है। तो अभी इसे हम कर लेंगे मिक्सर में ग्राइंड। और तब तक यहाँ पे मैं रख देती हूँ चाशनी बनाने के लिए। तो जिस कटोरी से मैंने दाल मेजर किए हैं सेम उसी कटोरी से मैं यहाँ पे शक्कर को लूँगी। तो यहाँ पे एक कटोरी दाल है तो एक कटोरी हम शक्कर लेंगे और आधा कटोरी पानी। और यहाँ पे जो मगज़ है तो इसे भी घी में थोड़ा हल्का सा ब्राउन कर लेंगे हम। motichur ke laddoo में इसका बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट अच्छा लगता है।
तो यहाँ पे हमारी चाशनी भी लगभग पूरी रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और जो पाउडर बनाया है पकोड़े का, तो उसमें मैं मगज़ के बीजे डाल दूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चाशनी बिल्कुल रेडी है। तो अभी इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर आधा चम्मच, और यहाँ पे फूड कलर डाल रही हूँ मैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं या फिर नहीं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। कलर काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। तो अभी मैंने जिसमें पाउडर बनाया हुआ है पकोड़े का, तो उसमें वो चाशनी डाल दूँगी। और गैस मैंने चालू कर दी है, स्लो फ्लेम पे है। और इसे धीरे धीरे हम चलाएंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा चाशनी डाल के। इतनी पूरी चाशनी इसमें यूज़ हो जाएंगी, क्योंकि जो मेजरमेंट हमने लिया है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तभी आप देख सकते हैं पूरी चाशनी यूज़ हो चुकी है। और ये जो हमारा बैटर है लड्डू का मिश्रण, वो भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं ये अभी लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसके हम बना लेंगे लड्डू। और या आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे डेकोरेशन के लिए यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए कितना प्यारा ये नज़र आ रहा है, लग रहा है ना बिल्कुल बारीक बूंदी से बना हुआ मोतीचूर का लड्डू। तो अभी हमारे पूरे लड्डू ये बिल्कुल रेडी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, share kijiye और चैनल को subscribe भी ज़रूर कीजिए और साथ ही Bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि next time मैं जब भी कोई नया video upload करूँ तो उसका notification आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे ऐसी प्यारी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.